मर्द अगर एक बार निकाह का इरादा कर ले तो वो हर सूरत निकाह करता है। ये मजबूरियों के नाम पे छोड़ जाने वालों को मैं मर्द ही नहीं समझती। औरत मोहब्बत में जन्नत और नफ़रत में औकात दिखा सकती है। परेशान मत हुआ करो, ठोकर हमेशा उन्हें ही लगती है जिन्हें अल्लाह थामना चाहता हो। आपकी ज़िंदगी में दो तरह के लोग होते हैं, एक वो लोग जो अपने फ़ारिग वक्त में आपसे बात करते हैं और दूसरे वो जो अपना वक्त आपसे बात करने के लिए वक्फ़ करते हैं। आग के पानी में और बारिश के पानी में फ़र्क सिर्फ जज्बात का होता है। जब किसी रिश्ते में हद से ज़्यादा इख्तलाफात जन्म लेने लग जाएं तो किनारा कशी कर लेने में ही आफ़ियत है। हुस्न परस्त इंसान दुनिया का वो बेहतरीन इंसान है जिसकी वजह से औरत को हसीन होने का मकाम हासिल है। खुशनसीब होती हैं वो बहुएं जो सास ससुर के साथ ज़िंदगी गुजार देती हैं। मौत इंसान के जिस्म को आती है, किरदार को नहीं। इसलिए अपने किरदार को बेहतर बनाओ ताकि मरने के बाद भी याद रहो। अगर मर्द औरत की दी हुई इज़्ज़त संभाल ना पाए तो जान लेना चाहिए कि या तो उसमें मर्दानगी की कमी है या वो ज़हनी मरीज़ है। हिजाब आपकी शनाख्त छुपाता नहीं, ज़ाहिर करता है कि आप बाइज़्ज़त ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली एक मुसलमान लड़की हैं। जिस दिन लोगों को मोहब्बत और अट्रैक्शन में फ़र्क समझ आ गया तो निन्यानवे फ़ीसद मोहब्बतें जाली निकल आएंगी। Mard us aurat ki mohabbat men rat bhar tarapta रहता है जो उसके साथ ये एक काम करे, जो उसे मोहब्बत के ख्वाब दिखा के छोड़ जाए।